हेलो फ्रेंड्स आप सभी का मेरे चैनल फिंगर्स मैजिक में बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं बनाने वाली हूँ स्टप्ट मूली के पराथे इससे पहले मैंने मूली का पराथा बनाया है आप वो चेक आउट कर सकती है इसमें मैं स्टफिंग करूंगी रेसेपी बहुत ही सिंपल है तो चलिए शुरू करते है इससे बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक बड़ा साइज का प्याज जो मैंने फाइन चॉप्ट किया हुआ है तीन मूली ले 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 आप इससे मैंने कद्दू कस किया है दो मीडियम साइज का गाज है इसे भी कद्दू कस कर ले दो हरी मिर्च पांसे छे लहसन की कर लिया एक इंच दरक का टुकड़ा दो बड़े साइज के आलू मैंने आप उबाल कर मैश्ट कर लिये है सबसे पहले कड़ाई चड़ाई हमें मसाले तयार करने है स्टफिंग के कड़ाई को अच्छे से गर्म होने दे इसमें मैं दो बड़ा चमच ओल डाल रही हूँ आप कोई भी ओल यूज कर सकती है मैंने यहाँ पर मस्टर्ड ओल यूज किया है जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें आप एक टीस्पून जीरा डाल दे अब इसमें एक जूटकी हिंग डाल दे जब यह अच्छे से पक जाए तब आप इसमें प्यास डाल दे मिक्स कर लें अच्छे से इसे लगभग दो से तीन मिनट तक भून ले जब यह थोड़ा पक जाए तब इसमें ग्रीन चिली डालें मिक्स कर ले अब इसमें अद्रक और लहसन डाल दे एक चीज का आप खयाल रखें आप इसे कदुकस कर सकती है मैंने इसे चॉप्ट कर लिया है आप कदुकस करके भी अद्रक और लहसन इसमें डाल सकती है अब इसमें गाज़े डाल दे जो हमने कदुकस करके रखी हुई थी अच्छे से मिक्स कर ले अब इसमें मूली डाल दे मिक्स कर ले इसे थोड़ी देरी भूने इसे सॉफ्ट होने तक पका ले बस हमें इसका कच्छापन दूर करना है अब इसमें आलो डाल दे मिक्स कर ले अब इसमें कुछ सूखे मसाले आड़ करें सबसे पहले नमक डाले स्वाद के अनुसार एक टी स्पून हल्दी पाउडर डाल दे एक टी स्पून चिली फ्लेक्स डाले इसे मिक्स कर ले अब इसमें एक टी स्पून जीरा पाउडर डाल दे आदा टी स्पून आमचुर पाउडर डाले और मिक्स कर ले यहां मैंने रोस्टेट जीरा पाउडर डाला है अच्छे से बून ले अब इसमें एक टाई चमच गरम मसाला पाउडर डाल दे मिक्स कर ले यह अच्छे से बून चुका है थोड़ी सी धनिया पत्ती डाले और मिक्स कर ले स्टफिंग मसाला बिलकुल रेडी है अब आटे तयार कर ले आटे को तयार करने के लिए चार बड़ा चमच आटा ले ले गी हुका उसमें नमक स्वादा नुसार डाले थोड़ी सी अजवाइन ले एक टी स्पून और उसे दोनों हाथों से अच्छे से मसल कर डाल दे दो बड़ा चमच ओयल ले ले रिफाइंड ओयल ले रही हूं मैं इसे मिक्स कर ले पहले से अ सॉफ्ट आटा गूत कर तयार कर लें हमारा डॉब बिलकुल रेडी है इस तरीके से आफ सॉफ्ट आटा तयार कर ले इसे दस मिनट के लिए अलग चोड़ दें दस मिनट के बाद आप इसे फिर से अपने हाथों से मिला ले अब हम इसकी पराठे तयार करेंगे सबसे पहले इसके पेड़े काट ले थोड़े बड़े पेड़े काटे इसे रोल कर ले और इस तरीके से दोनों हाथों से आप कटोरी तयार कर ले यह देखिए अब इसमें स्टेफिंग का मसाला डाले और दोनों हाथों से इसे सील कर दें इसे अच्छे तरीके से बंद करें ताकि जब आप इसके पराठे बे ले तो यह फटे ना और मसाले बाहर ना आए दोनों और आटा डाले अब इसके पराठे तयार कर ले बिलकुल हलके हाथों से बे ले मैं यहाँ पर आयन का तवा यूज कर रही हूं आप चाहिए तो नॉन स्टिक भी यूज कर सकती है इसमें पराठे डाल दे जब यह एक तरब से सिख जाए तो दूसरी तरब से भी अच्छे से से लें जब तक कि यह सिख जाए तब तक हम दूसरे पराठे भी तयार कर लेते हैं इसी तरीके से आप स्टफिंग डालें इसे सील कर लें यह बल्कुल रेडी है पराठे भी दूसरी और से सेख चुके हैं मैं यह पर घी लगा रहे हूं आप चाहें तो बटर यूज कर सकती है दूसरी और पलटते दूसरी और भी घी या बटर लगा लें फ्लेम आप मीडियूम टू लो रखें पराठे बिल्कुल रेडी हैं इसी तरीके से आप बाकी पराठे भी तयार कर लें आप इसे नास्ते या रात के खाने में बना सकती हैं पराठे बिल्कुल रेडी हैं आप इसे आलो की सबजी या पनीर की सबजी के साथ में शर्फ कर सकती हैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आए